Hi guys, current affairs funda में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ अभिषेक शर्मा और आज की इस वीडियो सेशन में हम 2 दिसंबर तक के सभी इंपॉर्टेंट Current Affairs कवर करने वाले हैं। हमेशा की तरह आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, आज भी आपको काफ़ी कुछ जानने के लिए मिलेगा। साथ ही गाइस, इस सेशन को शुरू करने से पहले आप सभी को बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे daily current affairs PDF, weekly PDF और Monthly Pdf चाहते हैं तो इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके पा सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इस स्लाइड पर दिए गए सभी पॉइंट्स को जरूर पढ़ें। कोई भी आपका डाउट हो, कुछ भी आप पूछना चाहें तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। तो चलिए फिर करते हैं शुरुआत इस वीडियो सेशन की। किस राज्य की पुलिस ने call your cop mobile app launch किया है? आसाम, मणिपुर, नागालैंड या फिर मेघालय? सही आंसर होगा option C. So Nagaland police launch the call your cop mobile app. Cop मतलब पुलिस ही होता है। तो देखिए, नागालैंड के जो भी सिटीजन्स हैं जो किसी डिस्ट्रेस में हैं या फिर किसी प्रकार की समस्या है तो सीधे वो इस ऐप के जरिए पुलिस से संपर्क कर सकते हैं, call your cop mobile app. बाकी आपको जानना चाहिए नागालैंड के बारे में, यहाँ की कैपिटल कोहिमा है। गवर्नर फिलहाल जगदीश मुखी हैं, ये एडिशनल चार्ज यहाँ पर निभा रहे हैं क्योंकि ये आसाम के परमानेंट गवर्नर हैं। चीफ मिनिस्टर नेपियो रियो हैं नागालैंड के। साथ ही आपको जानना चाहिए 1 दिसंबर 1963 को नागालैंड 16वां राज्य भारत का बना था। और यहाँ पर हॉर्नबिल फेस्टिवल काफ़ी फेमस है, कई बार अलग-अलग एग्जाम में पूछा भी जाता है हॉर्नबिल फेस्टिवल। तो अमूमन ये 1 से 10 दिसंबर के बीच में मनाया जाता है और इसको फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स भी कहा जाता है। कई बार क्वेश्चन पूछ लेते हैं कि किस फेस्टिवल को फेस्टिवल ऑफ फेस्टिवल्स कहते हैं, तो आंसर होगा हॉर्नबिल फेस्टिवल। बाकी यहाँ की कुछ ट्राइब्स हैं जो एग्जाम में पूछ ली जाती हैं, अंगामी और ओ। अंगामी और ओ, ये दोनों ट्राइब्स पूछ ली जाती हैं एग्जाम में, याद रखिएगा। बाकी भी आप देख सकते हैं, इनके नाम आप यहाँ से पढ़ सकते हैं। इनमें कुकी भी फेमस है, फोम काफ़ी फेमस है, मेनली यहाँ पर अंगामी आप याद रखेंगे। आगे बढ़ते हैं, कैम्ब्रिज डिक्शनरी का वर्ड ऑफ द ईयर क्या है? सही आंसर होगा option D. So perseverance is the Cambridge Dictionary's word of the year. देखिए, परसीवरेंस बहुत प्यारा शब्द है और कहीं ना कहीं, अ, आपकी ज़िंदगी से भी जुड़ा हुआ है। देखिए, आप लोग भी कई टाइम से, कुछ लोग ऐसे होंगे जो कई 2-3 साल से एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, हो सकता है 4 साल से कर रहे हों, तो वो लगे हुए हैं अपने एफर्ट में, उसको बोलते हैं परसीवरेंस। यानी कि कई सारी डिफ़िकल्टी आने के बाद, समस्याएं आने के बाद जब आप अपने लक्ष्य के लिए लड़ते रहें, ठीक है, उसके लिए मेहनत करते रहें, उसको बोलते हैं परसीवरेंस। तो वही आप लोग जो है शो कर रहे हैं। बाकी हमने अभी तक पढ़ा है कि मेरियम वेबस्टर ने वैक्सीन को अपना 2021 वर्ड ऑफ द ईयर चुना है और कॉलिंस डिक्शनरी ने एनएफटी को वर्ड ऑफ द ईयर चुना है। साथ ही जो ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी है इसने वैक्स को अपना वर्ड ऑफ द ईयर 2021 चुना है।
मैगडेलेना एंडरसन को किस देश की पहली प्रधानमंत्री के रूप में फिर से नियुक्त किया गया? नॉर्वे, फिनलैंड, स्वीडन या फिर डेनमार्क? सही आंसर है option C. So Magdalena Andersson has been reappointed as the first prime minister, first women prime minister of Switzerland, Sweden. First female भी आएगा यहाँ पर, फर्स्ट फीमेल। देखिए पहले ये जब अपॉइंट की गई थी तो उसी के कुछ घंटे बाद इन्हें रेजिग्नेशन देना पड़ा था, और क्योंकि इनके पास बहुमत नहीं था, फिर से अब इनके पास बहुमत आ गया है तो मैगडेलेना एंडरसन ये जो है स्वीडन की फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर बन गई हैं। किस पार्टी से हैं? सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी से हैं ये, सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी से हैं। बाकी आपको जानना चाहिए स्वीडन की कैपिटल स्टॉकहोम है और करेंसी है स्वीडिश कोरोना। तो ये है यहाँ पर स्वीडन। भारतीय रिजर्व बैंक ने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया पर कितनी राशि का मौद्रिक जुर्माना लगाया यानी कि मॉनेटरी पेनल्टी लगाई है? सही आंसर है option A, the Reserve Bank of India has imposed a monetary penalty of rupees one crore on Union Bank of India. तो देखिए कुछ फ्रॉड क्लासिफिकेशन से रिलेटेड और स्टेट्स स्ट्रेस्ड एसेट्स से रिलेटेड कुछ डायरेक्शंस को यहाँ पर फॉलो नहीं किया है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने, तो इसलिए आरबीआई ने वन करोड़ रुपीस का जुर्माना इस पर लगाया है। बाकी आप जानते हैं यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के एमडी एंड सीईओ राजकिरण राय जी हैं, हेडक्वार्टर्स मुंबई में है। टैगलाइन है good people to bank with. हाल ही में हमने काफ़ी महत्वपूर्ण current affairs Union Bank of India से संबंधित पढ़ा था कि कैपरी ग्लोबल, ये एक एनबीएफसी है, इसने यूनियन बैंक ऑफ इंडिया के साथ मिलकर एक को लेंडिंग पार्टनरशिप की है। किसके लिए? एमएसएमई के लिए। एमएसएमई को ये दोनों ही मिलकर लोन प्रोवाइड कराएंगे। गोवा में भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म महोत्सव के बावनवें संस्करण के समापन समारोह में किस फिल्म को प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक पुरस्कार मिला है? ऑप्शंस आपके सामने हैं Godavari, the first fallen, ring wandering या फिर saving one who is dead. सही आंसर है option C. So film Ring Wandering bagged the coveted Golden Peacock Award at the closing ceremony of the 52nd edition of the International Film Festival of India in Goa. पहले तो आपको ये जानना चाहिए कि बावनवा एडिशन है International Film Festival of India और कहाँ पर हुआ है? गोवा में है। तो देखिए जापान के डायरेक्टर हैं मासाकाजू कनेको, तो इनकी मूवी है रिंग वंडरिंग, इसको गोल्डन पीकॉक अवार्ड यहाँ पर दिया गया है। साथ ही आपको जानना चाहिए silver peacock for best director मिला है चेक रिपब्लिक की वैक्लेव काड्रनका को, किसके लिए? Saving one who is dead इस मूवी के लिए। साथ ही silver peacock for best actor male ये मिला है जितेंद्र जोशी को निखिल महाजन की गोदावरी में अपनी परफॉर्मेंस के लिए। और silver peacock for best actor female मिला है एंजेला मोलिना को, किसके लिए? शार्लोट के लिए। साथ ही आपको जानना चाहिए जो ये गोदावरी है ना, इसको silver peacock for special jury award भी मिला है। और डायरेक्टर मैरी एलेसेंड्रिनी, इनकी जाहोरी, इसको best debut feature film award मिला है। साथ ही पहली बार ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल भी इसी के साथ में जो है गोवा में आयोजित किया गया। ठीक है, ब्रिक्स फिल्म फेस्टिवल भी गोवा में ही आयोजित किया गया इसी के साथ, जो international film festival of India है इसी के साथ। दासता उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस किस दिन मनाया जाता है? सही आंसर होगा option B, international day for the abolition of slavery is observed on second December. तो देखिए 2 दिसंबर को मनाया जाता है international day for the abolition of slavery international day. और हमने पढ़ा था कि वर्ल्ड एड्स डे कब मनाया जाता है? 1 दिसंबर को। तो दोनों याद रखेंगे, 1 दिसंबर को वर्ल्ड एड्स डे हो गया और 2 दिसंबर को ये वाला हो गया। निम्नलिखित में से कौन 5 करोड़ से अधिक लोगों को पूरी तरह से टीकाकरण करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है? सही आंसर है option C. So Uttar Pradesh has become the first state in the country to fully vaccinate over 5 crore people. तो 5 करोड़ लोगों को फुली वैक्सीनेट कर दिया, यानी कि फर्स्ट और सेकंड डोज दोनों लग गई हैं और 1/3 पॉपुलेशन जो है, जो एलिजिबल पॉपुलेशन है, उनको वैक्सीनेट यहाँ पर कर दिया उत्तर प्रदेश सरकार ने। बाकी आप जानते हैं कि यहाँ की गवर्नर आनंदीबेन पटेल हैं, चीफ मिनिस्टर योगी आदित्यनाथ हैं और 2 डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं केशव प्रसाद मौर्य और दिनेश शर्मा। रिकॉर्ड 7वीं बार पुरुषों का बैलन डियोर किसने जीता है? सही आंसर होगा option A. So Lionel Messi won the men's Ballon d'Or for a record 7th time. तो देखिए फुटबॉल में सबसे खास ये वाला अवार्ड रहता है बैलन डियोर, तो इसको 7वीं बार जीता है अर्जेंटीना के फुटबॉल प्लेयर लायोनल मेसी ने। साथ ही आपको जानना चाहिए कि बार्सिलोना की एलेक्सिया पुटेलास, ये तो क्लब है बार्सिलोना की एलेक्सिया पुटेलास, इन्होंने वीमेंस कैटेगरी में बैलन डियोर जीता है। अच्छा, आपको जानना चाहिए कि जो लायोनल मेसी है इन्होंने ही इस बार अगुवाई में अर्जेंटीना को कोपा अमेरिका टाइटल भी जितवाया है, तो ये परफॉर्मेंस भी यहाँ पर काउंट की गई है। साथ ही आपको जानना चाहिए striker of the year award किसे मिला है? बेयर्न म्यूनिख के रॉबर्ट लेवांडोस्की को। और बेस्ट गोलकीपर अवार्ड मिला है इटली के स्टॉपर, इनका नाम है ज्ञानलुइगी डोनारुमा। और यहाँ पर जो आपका Kopa trophy for best young player ये मिला है बार्सिलोना के पेड्री को। और चेल्सा को बेस्ट क्लब अवार्ड मिला है। देखिए आप ये देख रहे हैं, चेल्सी, माफ़ कीजिएगा, चेल्सी को मिला है बेस्ट क्लब अवार्ड। मैं फुटबॉल नहीं देखता ना तो इसलिए मुझको थोड़ा यहाँ पर दिक्कत हो रही है। तो देखिए इनको ये, अच्छा यहाँ पर देखिए चेल्सी आई होप इसी यही नाम होता होगा इसका, चेल्सी, तो इसको बेस्ट क्लब अवार्ड मिला है। यहाँ लिखा है मीनवाइल। देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट शब्द रहता है इंग्लिश में आपके लिए, कई बार आता होगा पर ज़्यादातर आप में समझ नहीं पाए होंगे कि मीनवाइल का मतलब क्या होता है। देखिए कोई घटना चल रही है, उसी के साथ फिर दूसरी भी हो रही है, ठीक है, आप थोड़ा लाइट वे में बताना चाहते हैं कि साथ में ये भी हो रहा था उसी वक्त, तब जो तब यूज़ करते हैं मीनवाइल। मतलब कि देखिए सभी अवार्ड दिए जा रहे थे, फिर यहाँ पर थोड़ा लाइटली मोड में बता दिया गया कि मीनवाइल मतलब इसी के साथ साथ बेस्ट क्लब अवार्ड जो है चेल्सी को मिला है। जैसे आप कह सकते हैं कि I was talking to my friend, ठीक है, मैं अपने दोस्त से बात कर रहा था और उसी वक्त जो है मेरी मम्मी जो है बर्तन साफ कर रही थी, तो आप क्या कह सकते हैं, I was talking to my friend, फिर आप फुल स्टॉप लगा के लिख सकते हैं meanwhile my mother was doing dishes, ठीक है, बर्तन साफ करने को कहते हैं डूइंग डिशेज, ठीक है। तो क्या हो गया, I was talking to my friend, meanwhile my mother was doing dishes. I hope आप समझ गए होंगे मीनवाइल का मतलब क्या होता है, यानी कि आप बता रहे हैं कि उसी दौरान एक और काम चल रहा था। सरकार ने किस इंजीनियरिंग कंपनी में अपनी संपूर्ण 100% हिस्सेदारी Nandal finance and leasing private limited को 200 करोड़ रुपए में बेचने की मंजूरी दे दी है? Bharat dynamics, central electronics, Bharat petroleum या फिर हिंदुस्तान ऑर्गेनिक केमिकल। सही आंसर होगा option B. So government has cleared sale of its entire 100% stake in Central Electronics Limited to Nandal Finance and Leasing Private Limited for rupees 210 crore. तो जैसे ही आप समझ गए होंगे कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने अपने 100 स्टेक जो है Nandal finance and leasing private company को 210 करोड़ रुपए में दे दिए हैं। किसके स्टेक? सेंट्रल इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के। आपको बता दें ये सेंट्रल पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइजेस है, CEL, central electronics limited, और ये department of scientific and industrial research के अंतर्गत आती है। Flag officer commanding in chief पूर्वी नौसेना कमान के रूप में किसने पदभार संभाला? सही आंसर होगा option D. So Biswajit Dasgupta took over as the flag officer commanding in chief eastern naval command. तो ईस्टर्न नवल कमांड के flag officer commanding in chief बने हैं vice admiral Biswajit Dasgupta. Meanwhile, फिर से यूज कर दिया मैंने, meanwhile vice admiral Ajendra Bahadur Singh took over as the flag officer commanding in chief western naval command. और वेस्टर्न नवल कमांड के फ्लैग ऑफिसर कौन बने हैं? अजेंद्र बहादुर सिंह, ये मतलब कि हेड, एक तरह से आपकी वेस्टर्न नवल कमांड के हेड बने हैं अजेंद्र बहादुर सिंह। मीनवाइल, समझ रहे हैं मीनवाइल का मतलब, लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज कुमार मैगो ये बने हैं नेशनल डिफेंस कॉलेज के थर्टी फोर्थ कमांडेंट। तो तीनों ही आपके लिए इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
रामकुमार रामनाथन किस खेल से संबंधित हैं? चेस, टेनिस, स्क्वैश या फिर आर्चरी? सही आंसर होगा option B, Ramkumar Ramanathan is associated with tennis. तो देखिए भारतीय टेनिस प्लेयर हैं रामकुमार रामनाथन और प्रो खेलते हैं ये। साथ ही आपको जानना चाहिए कि टेनिस में इन्होंने एटीपी चैलेंजर टूर ये जीता है, इनका ये पहला सिंगल टाइटल जब से कि ये प्रो प्लेयर बने हैं। मनामा बहरीन में ये हुई है चैंपियनशिप और इन्होंने एवजेनी कार्लोव्स्की इनको हराया है। श्री वेनेला सीताराम शास्त्री का निधन हो गया, वह एक उल्लेखनीय क्या थे? तो ये एक उल्लेखनीय पोइट एंड लिरिसिस्ट थे। तो देखिए पद्मश्री भी इनको मिला हुआ था। श्री वेनेला सीतारामा शास्त्री छियासठ साल की उम्र में इनकी मृत्यु हो गई है। और आपको जानना चाहिए ये इंडियन पोइट एंड लिरिसिस्ट थे और तेलुगु सिनेमा और तेलुगु थिएटर में इन्होंने काम किया है। तो ये इंपॉर्टेंट रहेगा, किस सिनेमा से जुड़े हुए थे? तेलुगु सिनेमा से ये जुड़े हुए थे। दूरसंचार विभाग और अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ ने भारत आईटीयू संयुक्त साइबर ड्रिल 2021 की शुरुआत की। आपको बताना है जो ये अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ है आईटीयू, इसका मुख्यालय कहाँ पर है? पेरिस, वियना, जेनेवा या फिर लंदन? सही आंसर होगा option C. The department of telecommunications and the international telecommunication union kicked off India ITU joint cyber drill 2021। The headquarters of ITU is located in Geneva, Switzerland. Kicked off, kicked off का मतलब होता है स्टार्ट करना, ठीक है, किस चीज़ की शुरुआत, किक ऑफ, ठीक है। बाकी आपको मैंने बता ही दिया, वही है जो क्वेश्चन में वही यहाँ पर है। साइबर ड्रिल 2021 की शुरुआत की गई है आईटीयू और डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन के द्वारा। बाकी आपको जानना चाहिए आईटीयू की स्थापना 17 मई 1865 की है। देखिए काफ़ी पुराना ऑर्गेनाइजेशन है ये और इसके हेड हैं हॉलिन झाओ, हेडक्वार्टर है जिनेवा, स्विट्जरलैंड में। ग्रामीण विकास मंत्रालय ने स्वयं सहायता समूहों के लिए किस कंपनी के साथ एक समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? पेटीएम, अमेज़न या फिर फ्लिपकार्ट? सही आंसर होगा option C. Ministry of rural development has signed an MOU with Flipkart for self help groups. पूरी न्यूज़ जानेंगे किस लिए किया है। तो देखिए एक एमओयू साइन किया गया मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट और फ्लिपकार्ट इंटरनेट प्राइवेट लिमिटेड के बीच में। किस लिए? कि जो आर्टिशन है, जो सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हैं, इनमें आर्टिशंस भी आते हैं, वीवर्स आते हैं, क्राफ्ट्समैन आते हैं, तो ये जो है अपना सामान फ्लिपकार्ट पर बेच सकें फ्लिपकार्ट समर्थ प्रोग्राम के थ्रू। समर्थ प्रोग्राम आप याद रखेंगे फ्लिपकार्ट से संबंधित है, फ्लिपकार्ट समर्थ प्रोग्राम के थ्रू अपना सामान ये बेच सकते हैं, नेशनल मार्केट को एक्सेस कर सकते हैं।
केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स और आईटी मंत्रालय, आंध्र प्रदेश सरकार और निम्नलिखित में से किसने विशाखापट्टनम में आईओटी और एआई उत्कृष्टता केंद्र लॉन्च किया? डब्ल्यूटीओ, फिक्की, नास्कॉम या फिर एसोचाम? सही आंसर होगा option C. Union Ministry of Electronics and IT, Government of Andhra Pradesh and NASSCOM has launched Centre of Excellence of IoT and AI in Visakhapatnam. IoT का मतलब है इंटरनेट ऑफ थिंग्स, ये जो लिखा है ये, और इसका मतलब है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ठीक है, बाकी मैंने बता दी कहाँ पर, विशाखापट्टनम में Centre of Excellence on Internet of Things and Artificial Intelligence, कहाँ पर, आंध्र यूनिवर्सिटी कैंपस विशाखापट्टनम में। बाकी आपको जानना चाहिए नास्कॉम के प्रेसिडेंट देवजनी घोष हैं, हेडक्वार्टर्स नोएडा उत्तर प्रदेश में है। भारत सरकार ने किस देश के साथ साझेदारी में India young water professional programme शुरू किया है? यूएस, यूके, ऑस्ट्रेलिया फिर न्यूजीलैंड। सही answer option C. The government of India has launched the India Young Water Professional Programme in partnership with Australia. तो देखिए भारत सरकार की ओर से आईआईटी गुवाहाटी ने ऑस्ट्रेलिया इंडिया वाटर सेंटर और वेस्टर्न सिडनी यूनिवर्सिटी के साथ मिलकर first edition of India Young Water इसको लॉन्च किया है। और ये जो प्रोग्राम लॉन्च किया गया नेशनल हाइड्रोलॉजी प्रोजेक्ट के अंतर्गत किया गया है। किस खिलाड़ी ने 2021 मलेशियाई ओपन स्क्वैश चैंपियनशिप में पुरुष एकल का खिताब जीता है? सही आंसर होगा option C. So Indian player Saurav Ghosal won the men's single title at the 2021 Malaysian Open Squash Championship. ठीक है, किसे हराया है? कोलंबिया के माइगुल रोड्रिगेज को इन्होंने हराया है मेंस सिंगल फाइनल में। तो क्या जीता है? Malaysian Open Squash Championship, Malaysia में ही हुआ होगा, ऑब्वियस सी बात है। सौरभ घोषाल आप नाम याद रखेंगे, स्क्वैश से संबंधित हैं। और इसी चैंपियनशिप को विमेंस की कैटेगरी में किसने जीता है? ये जीता है मलेशिया की आइफा अजवान ने। अब देख लेते हैं प्रीवियस असाइनमेंट क्वेश्चंस के answer. Name the governor and chief minister of Tamil Nadu. So governor is R N Ravi and chief minister is M K Stalin. World Trade Center is located in which city of Uttar Pradesh? Answer is Noida. Interpol President Ahmed Nasser Al Raisi is from which country? Answer is UAE, United Arab Emirates. India will develop a dockyard in Uthuru Fila Falhu base of which country? Answer is Maldives. Hanukkah, also known as the Festival of Lights, is celebrated by which community? Answer is Jewish. और आप में से कई स्टूडेंट्स ने बिल्कुल सही आंसर दिया है। इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए। साथ ही अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक और शेयर भी कर सकते हैं। साथ ही देखिए कुछ एस्पिरेंट्स हैं जो डेली आंसर करते हैं, कई महीने से कर रहे हैं, कुछ ऐसे गिने चुने उनके नाम भी मुझको याद हो गए हैं, पाँच से दस इस तरह के बच्चे हैं जो डेली करते हैं, तो मैं उनके इस काम को अप्रिशिएट करूंगा। आप इसी तरह से करते रहिए, और कोई करे या ना करे, पर आप इसी तरह से करते रहिए और आप में सुधार भी देखने को मिलेगा, आपको देखने को मिल भी रहा होगा। अ, समझ गए होंगे जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, जो डेली आ रहे हैं, मैं जानता हूँ। ठीक है, तो इसी तरह से आप पार्टिसिपेट करते रहिए।
आपको देखकर और बच्चे भी पार्टिसिपेट करेंगे। चलिए देख लेते हैं। Border security force BSF celebrated its fifty seventh raising day on which date? Admiral R Hari Kumar assumed charge as dash chief of the naval staff. आपको बताना है जो एडमिरल आर हरि कुमार हैं तो ये नेवल स्टाफ के चीफ बने, कौन से नंबर के बने ये आपको बताना है। ये थोड़ा एनिमेशन में गड़बड़ हो गई है तो पहले फोर्थ और फिफ्थ क्वेश्चन आ गए। Name the governor and chief minister of Telangana. Thirty fourth all India postal wrestling championship held in which city? 2021 world table tennis championship held in which country? तो पांचों क्वेश्चंस के आंसर जरूर बताइएगा। एक क्वेश्चन का आंसर भी आता है तो वो भी आप हमें जरूर से बताया कीजिए। कम से कम फर्स्ट इस तरह के क्वेश्चन का आंसर तो आप जरूर कर दिया कीजिए कि गवर्नर और चीफ मिनिस्टर कौन है। गवर्नर भले ही आपको याद ना हो पर चीफ मिनिस्टर तो मेरे हिसाब से आपको याद होने ही चाहिए अपने से। साथ ही current affairs funda को आप टेलीग्राम पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर रेगुलर वीडियो अपडेट्स और करंट क्विज जैसे हम आप सभी के लिए डालते रहते हैं। साथ ही डिस्कशन ग्रुप में आप किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन पा सकते हैं। दोस्तों यहाँ पर हमारे Current Affairs की प्लेलिस्ट दी गई है, इसको आप जरूर पढ़ें। अपने दोस्तों के साथ, फेलो एस्पिरेंट के साथ हमारे Current Affairs को शेयर जरूर करें। आज का ये सेशन आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you guys.